हेडलाइन के प्रायोजक है बीएमएच के मसाले, अच्छी सेहत के लिए जरूर, जो है स्वाद में भरपूर।
भाजपा जयंत मंडल के उपाध्यक्ष राजू बाबा की हत्या, मॉर्निंग वॉक करने के दौरान नकाबपोश अपराधियों ने चलाई गोली। विनोद कुमार पाठक ने चलाया जनसंपर्क अभियान, कुम्हरार विधानसभा क्षेत्र की जनता से की वोट की अपील। भागलपुर के 3195 बूथों के लिए ईवीएम का आवंटन, राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के सामने किया गया आवंटन। नमस्कार, मैं हूं पूजा शर्मा और आप देख रहे हैं BiharNews. भाजपा जयंत मंडल उपाध्यक्ष राजेश कुमार झा उर्फ राजू बाबा को गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह मामला बेऊर थाना अंतर्गत तेज प्रताप नगर का है, जहां मॉर्निंग वॉक करने के दौरान सीताराम उत्सव हॉल के पास बाइक सवार दो नकाबपोश अपराधियों ने राजू बाबा की कनपट्टी पर गोली मारकर फरार हो गए। वहीं भाजपा नेता राजू बाबा की मौके पर ही मौत हो गई। कुम्हरार विधानसभा क्षेत्र के निर्दलीय उम्मीदवार विनोद कुमार पाठक ने चुनावी मैदान में अपनी ताल ठोक दी है और लगातार चुनाव के प्रचार प्रसार में लग गए हैं। विनोद कुमार पाठक लगातार जनता के बीच जाकर उनसे मुलाकात कर रहे हैं और अपना जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं और लोगों से अपनी बातें बताकर उनसे वोट मांग रहे हैं। उनका कहना है कि अगर उन्हें मौका मिलेगा तो वो कुम्हरार की सारी समस्याएं को दूर कर सकेंगे।
देखने को मिल रहा है, एक तो यहाँ की बदहाली देखने को मिल रही है और दूसरी जनता का आशीर्वाद हमको मिल रहा है। लोग कह रहा है कि कोई विकल्प नहीं था, इसलिए हम लोग मजबूरी में यहाँ के विधायक को वोट देते थे। अब आप आ गए हैं और आए हैं तो ठीक ठाक से आए हैं। आप तो डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, सब लोगों से आशीर्वाद ले रहे हैं, सब लोगों का बात सुन रहे हैं। तो आपको नहीं वोट देंगे तो किसको देंगे? आपको वोट देना ही चाहिए लोगों को, कुम्हरार के जनता को आपको वोट देना चाहिए और आपको आशीर्वाद मिलेगा। आप लगे रहिए, आप खूब लगन से मेहनत कीजिए।
जिला निर्वाचन भागलपुर ने 3195 बूथों के लिए ईवीएम का आवंटन कर दिया। बता दें कि आवंटन तमाम राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के सामने की गई। इसके अलावा जिला निर्वाचन की टीम द्वारा आचार संहिता, कोविड-19 से जुड़ी गाइडलाइंस, ईवीएम से जुड़ी जानकारी और मौके पर पोल के बारे में बताया गया। वहीं व्यय कोषांग के अधिकारी ने राजनीतिक प्रतिनिधियों को चुनाव में खर्चे के आय व्यय के बारे में विस्तार से समझाया।
किसी भी तरह के वाणिज्यिक वाहन उस पर भी किसी तरह का ध्वज स्टिकर बिना अनुमति के नहीं लगाना है।
इसके अलावे जैसे पार्टी या उम्मीदवार के द्वारा जो रैली होता है उसमें टोपी या बांटते हैं लोग, टोपी बांटते हैं या फिर स्टिकर बांटते हैं, ये सब बांटा जा सकता है, बट लेकिन किसी भी तरह का मुख्य वस्त्र जैसे साड़ी, कपड़ा, ये सब नहीं बांटना है। ये ऐसा बांटने से ये आचार संहिता का उल्लंघन के अंतर्गत आ जाता है। अगर किसी भी तरह का जो बांटेंगे, अगर जैसे टोपी वगैरह बांटते हैं तो वो खर्चा भी आप लोगों को बुक करना है, ये तो सर ने बताया ही है अभी।
पटना हाईकोर्ट के आदेश पर राज्य निर्वाचन आयोग के जिला अधिकारी को मोकामा प्रखंड की मोर पश्चिमी पंचायत के उप मुखिया पद के चुनाव का आदेश दिया है। निर्वाचन आयोग के आदेश के बाद मोकामा की मोर पश्चिमी पंचायत के उप मुखिया के चुनाव की कवायद शुरू हो गई है। 9 अक्टूबर को चुनाव की तिथि तय की गई। प्रखंड निर्वाचन शाखा में सभी 12 वार्ड सदस्यों को उप मुखिया चुनाव के लिए मतदान में शिरकत करने की चिट्ठी दी गई है। वहीं 11 अक्टूबर को चुनाव प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। रोहतास जिला के नोखा विधानसभा के भाजपा के पारंपरिक प्रत्याशी रामेश्वर चौरसिया को बदलने को लेकर भाजपा के एक गुट गोलबंद होने लगे हैं, जिसको लेकर राजपुर में भाजपा के एक खेमे के कार्यकर्ताओं ने अलग से बैठक की प्रत्याशी बदलने का प्रस्ताव पारित कर इसकी सूचना प्रदेश नेतृत्व को देने का फैसला किया है। राजपुर के भाजपा कार्यकर्ताओं ने कहा कि पिछले 20 सालों से नोखा में भाजपा का एक ही प्रत्याशी रहा है, इसको लेकर जनता में थोड़ी बहुत उदासीनता है।
पांडे से हमारा सचित नहीं है, राजीव पांडे से ये मेरा आशा है कि लोकल के नेता हैं, समाज सेवी नेता हैं और कंधे में कंधे गरीब से मिला के चलने वाले हैं। ये हम चाल व्यवहार हम देखिए 45-50 साल से उम्र के लेकर हमने राजनीति करते हैं तो हम व्यवहार पर जानते हैं कि ये नेता कैसा होगा और किसका साथ देगा।
भाई साहब, विरोध इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि वो हमारे पिछले कई वर्षों से हमारे विधानसभा क्षेत्र के विधायक रह चुके हैं। यहाँ तक उनकी कोई कार्य, उनके कार्यकलाप में कोई भी ऐसा काम नहीं हुआ है जिससे आम पब्लिक, आम लोग, हम जैसे लोग उनसे प्रसन्न हो या खुश हो। कभी ऐसा उनका कोई कार्य, उनके कार्यकाल में कोई ऐसा काम नहीं हुआ है।
बिहार विधानसभा चुनाव की तिथि घोषित होने के बाद नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसे में मसौढ़ी विधानसभा चुनाव 189 में नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया को लेकर अनुमंडल प्रशासन ने सभी प्रशासनिक तैयारी पूरी कर ली है। इस संबंध में अवर निर्वाचन पदाधिकारी मसौढ़ी राजकुमार ने हमारे BiharNews पटना जिला ग्रामीण संवाददाता अजय कुमार को बताया कि अनुमंडल कार्यालय को पूरी तरह से बैरिकेडिंग कर दिया गया है, साथ ही धारा 144 लागू रहेगी।
नाम निर्देशन को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं उसका अक्षरशः पालन कराया जा रहा है। साथ ही साथ अभ्यर्थियों की मदद हेतु अनुमंडल कार्यालय में नाम निर्देशन सहायता कक्ष बनाया गया है। जो अभ्यर्थी आएंगे और उनके साथ जो उनके प्रस्तावक आएंगे अथवा सहयोगी आएंगे, उनके लिए अनुमंडल कार्यालय परिसर में बाहर में बैठने के लिए स्थल चयनित करते हुए वहाँ पर भी उनके बैठने की व्यवस्था की गई है। अनुमंडल कार्यालय में जो कैंडिडेट आएंगे उनके साथ आए हुए उनके सहयोगियों को भी बैठने की व्यवस्था की गई है और यह ध्यान रखा गया है कि किसी भी अभ्यर्थी को परेशानी ना हो। भारत सरकार के द्वारा कोविड नियंत्रण से संबंधित जो समय समय पर निर्देश दिए गए हैं उसका भी अक्षरशः पालन कराए जाने का प्रयास किया जा रहा है।
जी नमस्कार, मैं इस वक्त मसौढ़ी अनुमंडल कार्यालय में हूं। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव 2020 की तिथियों की घोषणा हो गई है और आज से नामांकन प्रक्रिया भी प्रारंभ होने वाली है। और इस नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ कराने के लिए मसौढ़ी प्रशासन काफ़ी चुस्त और मुस्तैद है। जैसा कि यहाँ अवर निर्वाची पदाधिकारी राजू कुमार ने बताया कि निर्वाचन नॉमिनेशन के लिए काफ़ी कुछ व्यवस्था किया गया है। आप देखिए, बैरिकेडिंग किया गया है, तमाम सेक्टर मजिस्ट्रेट यहाँ नियुक्त किए गए हैं, भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। इन्होंने कहा कि पूरे अनुमंडल जो परिसर है, इस अनुमंडल परिसर में धारा 144 लागू रहेंगे। कोई भी बाहरी व्यक्ति जो है वो अंदर प्रवेश न करे, अगर प्रवेश करता है तो उसे सघन चेकिंग अभियान जारी रहेगा और यह प्रक्रिया तब तक रहेगी जब तक नॉमिनेशन होता रहेगा। मसौढ़ी में अजय कुमार, BiharNews, पटना।
सरकार के द्वारा कराए गए पंचायत सरकार भवन निर्माण के बाद भी लोगों को सुविधा नहीं मिल रही है। किसी भी कार्य के लिए प्रखंड कार्यालय का चक्कर लगाना पड़ रहा है। दरअसल हिलसा प्रखंड के काबा पंचायत के भट्ट विगहा गांव में लाखों की लागत से पंचायत सरकार भवन का निर्माण कराया गया है। भवन बने 5 वर्ष हो गए, लेकिन आज तक न तो पंचायत सरकार भवन का ताला खुला और न ही लोगों को राशन कार्ड, जाति आवासीय के साथ राशन पेंशन कार्ड बनवाने के लिए सुविधा मुहैया कराई गई।
पंचायत सरकार भवन के पास आए हुए हैं। वहीं कावा पंचायत के लोगों का आरोप है कि पंचायत सरकार भवन मानो शोभा की वस्तु बन चुकी है। कई महीनों से पंचायत सरकार भवन खुला तक भी नहीं है। यहाँ कई स्टाफ पदस्थापित हैं, लेकिन कोई भी स्टाफ यह पंचायत सरकार भवन में कार्य करने के लिए नहीं आते हैं। यहाँ तक कि कावा पंचायत के लोगों को हिलसा प्रखंड कार्यालय का चक्कर काटना पड़ता है, चाहे वो जाति का मामला हो या राशन कार्ड बनाने का मामला हो, कोई भी लोगों को काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। लेकिन जानते हैं कावा पंचायत के लोगों का क्या कहना है। यह पंचायत सरकार भवन खुलता है?
नहीं।
नहीं खुलता है।
नहीं।
कितना दिन पर खुलता है?
एक महीना में एक बेर।
कोई स्टाफ नहीं आता है ऐसे?
नहीं।
कितना साल से ये बना हुआ है?
नहीं, 5-6 साल होइए गेलै।
5-6 साल से ज़्यादा हो गया, अभी तक नहीं हुआ है, नहीं खुलता है, ये ताला लगा हुआ रहता है।
ज़्यादे हो गेलै। हाँ, हाँ, ज़्यादे हो गेलै। हाँ।
सरकार भवन कावा वाला खुलता है?
नहीं खुलता है, कभी नहीं।
कभी नहीं खुलता है। अभी तक कितना साल से आप देख रहे हैं कि नहीं खुला है?
6-7 साल तो हो गया है, लेकिन अभी तक नहीं खुल सका, कोई भी नहीं।
कोई भी स्टाफ नहीं आता है, मानो अब ये बिल्डिंग खाली देखने के लिए है।
हाँ तो और।
बेगूसराय में जैसे जैसे मतदान की तारीख नजदीक आती जा रही है, ठीक वैसे ही प्रशासनिक कवायद तेज होती जा रही है। मतदाताओं को जागरूक करने के साथ साथ उन्होंने मतदान की प्रक्रिया से भी अवगत कराने की मुहिम शुरू कर दी गई है। इस क्रम में तेघड़ा में आदर्श मतदान केंद्र प्रदर्शनी लगाया गया है। यहां मतदाताओं को मतदान करने की प्रक्रिया को प्रायोगिक रूप से बताया जा रहा है कि कोविड के भय को समाप्त करने के और उसमें सुरक्षा के लिए आयोग द्वारा जो भी उपाय किए गए उसके बारे में मतदाताओं को बारीकी से बताया जा रहा है।
अभी एक मॉडल मतदान केंद्र की प्रदर्शनी यहाँ पे की जा रही है। इस बार जैसा कि आपको ज्ञात है कि कोविड-19 की वजह से बहुत सारी गाइडलाइन भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा दी गई हैं। उसी में एक मुख्य गाइडलाइन ये है कि प्रत्येक मतदान केंद्र में एक एक मीटर की दूरी पर 3 लाइन रहेंगी। एक पुरुष मतदाताओं के लिए, एक महिला मतदाताओं के लिए, एक दिव्यांग और वृद्धजन मतदाताओं के लिए। और एक लाइन में एक बार में 5 व्यक्ति खड़े हो सकते हैं, शेष लोग अपनी बारी का इंतजार करेंगे। तो इस बार सामाजिक दूरी का अनुपालन करते हुए मतदान प्रक्रिया कराई जानी है, उसके लिए एक मॉडल मतदान प्रदर्शनी यहाँ पे की गई है। साथ में ईवीएम के बारे में जो भ्रांतियाँ हैं लोगों के मन में, ईवीएम का भी डेमोन्स्ट्रेशन यहाँ पे किया जा रहा है ताकि आम लोग उसको देखें और जान सकें कि ईवीएम से वोट कैसे देना है और ईवीएम के विषय में जान सकें और जो उसके बारे में भ्रांतियाँ हैं उनको भी दूर कर सकें।
बख्तियारपुर विधानसभा के भाजपा विधायक रणविजय सिंह ने बख्तियारपुर के सतभया, बेलथान और माधोपुर गांव में जनसंपर्क अभियान चलाया। इस दौरान भाजपा विधायक रणविजय सिंह ने केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा किए गए विकास कार्यों को जन जन तक पहुंचाया और अपने 5 साल के कार्यों को लेखा जोखा दिया। वहीं जो कार्य अब तक नहीं हुआ है या अधूरा पड़ा है उसे भी उन्होंने पूरा करने का वादा किया। बता दें कि रणविजय सिंह ने राजद पर हमला बोलते हुए बिहार में एक बार फिर से एनडीए की सरकार लाने की अपील की है। सुपौल जिले के त्रिवेणीगंज अनुमंडलीय मुख्यालय स्थित सभागार में एसडीएम एसजेड हसन ने चुनाव की तैयारी को लेकर बैठक की, जिसमें उन्होंने कहा कि किसी भी राजनीतिक दलों ने कार्यकर्ताओं को सभा रैली निकालने हो या नुक्कड़ नाटक या कोई भी कार्यक्रम करना हो तो उससे पहले आदेश लेना जरूरी होगा। साथ ही कोरोना वायरस को देखते हुए इससे बचने के लिए सामाजिक दूरी के साथ साथ सैनिटाइजर और मास्क का भी उपयोग करना अनिवार्य होगा।
हमारे सभी थानाध्यक्ष, सभी बीडीओ, सभी सीओ और विद्युत विभाग, PWD, building department, plus जो हमारे सभा स्थल में जिस भी कॉलेज स्कूल के प्रधानाचार्य हैं उनके साथ बैठक की गई है। इसमें तीन बिंदु हमारे थे। सबसे पहले सभा स्थल की जो अनुमति हम लोग देंगे या नुक्कड़ सभा की, उसमें किस तरह से हम लोगों को अनुमति देना है, सुविधा के माध्यम से लोग अप्लाई करेंगे कैंडिडेट और उनको फिर हम लोग देंगे अनुमति। तो वो प्रोसेस की बैठक थी कि भाई हम लोग ससमय तुरंत, मतलब सेम डे में ये संचालित करें कि हम लोग अनुमति प्रदान कर दें, जो ECI के डायरेक्शन का टाइम लिमिट होगा। दूसरा, ये 107 की कार्रवाई में तीव्रता लावें, बाउंड डाउन करें, जो भी उपद्रवी तत्व हैं जो चिन्हित हैं, पुराना आपराधिक इतिहास रहा है या किसी भी प्रकार का, उसको चिन्हित करके उसमें 107 की कार्रवाई में गति लावें। हमारी पैरामिलिट्री फोर्स आ रही है, वहाँ पे भी हम लोग पूरी व्यवस्था करें। फ्लैग मार्च कहाँ पे क्या करना है, जुलूस है, रैली है, कार्यालय, जिसकी भी अनुमति चाहिए, तो उसके लिए जो ECI का डायरेक्शन सबको अवगत कराया गया।
इस वक्त की खबरों के लिए फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।